तो ये देखो प्यारे बच्चों, इस वाले क्वेश्चन को देखो, इसमें क्या कहा कहा जा रहा है, क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ो। इसमें कहा जा रहा है कि एक अपने पास तो आ, मिनिमम डेविएशन यहाँ पे दिया हुआ है, आ, मिनिमम डेविएशन जो है ऑफ ए prism जो है इक्वल टू refracting angle, जो डेल मिनिमम है refracting angle के इक्वल है। तो म्यू आप prism के बारे में आप क्या कहोगे, म्यू किसके बीच लाई करेगा, इसकी हमें कैलकुलेशन करनी है। अगर मैं इस क्वेश्चन को कैलकुलेशन करना चाहता हूँ तो बेसिकली इस क्वेश्चन को करने के लिए मेरे पास जो म्यू है वो गिवन है, तो म्यू is यहाँ से डेल मिनिमम के बराबर है, ठीक ना। आ, नहीं नहीं नहीं, यहाँ पे जो ए है एंगल ऑफ prism ए बराबर है, तो म्यू मुझे निकालना है। तो जो म्यू है उसका सीधा सीधा फार्मूला है रटा हुआ हमें, साइन यहाँ से ए प्लस डेल मिनिमम, यहाँ से डेल मिनिमम डिवाइड कर दूँ, यहाँ से साइन ए बाई टू से डिवाइड कर दूँ, तो यहाँ से साइन और यहाँ से ए प्लस ए बाई यहाँ टू है, तो साइन और डेल मिनिमम ए के बराबर है डिवाइडेड बाई टू और यहाँ से साइन ए बाई टू। तो इसको मैं लिख सकता हूँ ऊपर में साइन ए और यहाँ से मैं लिख सकता हूँ साइन ए बाई टू। तो साइन ए को मैं two sine A by two लिख सकता हूँ, टू साइन थीटा का फार्मूला लगा दिए, कॉस ए बाई टू लिख सकता हूँ और यहाँ से मैं लिख सकता हूँ साइन ए बाई टू। तो sine A by two sine A by two cancel, यहाँ से two cos A by two, ये आ गया म्यू। यही हम लोगों को चाहिए था। We are basically calculate equation number first. तो ये मुझे कैलकुलेशन में चाहिए था mu equal to two cos A by two. तो अगर मुझे ये वाली एंगल चाहिए था टू कॉस, तो मुझ इसके लिए मुझे ए निकालना पड़ेगा, क्योंकि जो म्यू है वो ए पे डिपेंड कर रहा है, ठीक है ना। तो अगर मुझे ए निकालने के लिए यहाँ पे दिया हुआ है कि डेल मिनिमम जो है वो है टू आई, यहाँ से टू आई और माइनस ए, तो यहाँ से टू आई माइनस ए अगर आप देखोगे तो यहाँ से del minimum two I minus A और डेल मिनिमम ए के बराबर प्लस ए इधर आया, that is to आई यहाँ से, तो आई जो यहाँ से टू ए और डिवाइडेड बाई टू, मतलब यहाँ से जो आई है वो ए के बराबर आ जाएगा यहाँ से। तो आई अगर ए के बराबर आ जाएगा ये वाला, ठीक ना, आई अगर ए के बराबर है इक्वेशन नंबर टू, तो यहाँ से जो जब आई की वैल्यू, अगर मैं एक prism यहाँ से बनाता हूँ, this is the prism, तो देखना एंगल ऑफ इंसिडेंस, ये वाली जो एंगल ए है वो एंगल ऑफ इंसिडेंस इक्वल है, ये वाली एंगल ऑफ इंसिडेंस है और ये वाली जो लाइन है वो नॉर्मल है, तो ये लाइट ऐसे कुछ जाएगी। अब जो आई है वो मिनिमम कितनी होगी, तो आई मिनिमम होगी ज़ीरो। जब लाइट रे कैसे आएगी, जब लाइट रे यहाँ से कुछ ऐसे आएगी, हाँ मैं दूसरा कलर यहाँ से तुम्हें लेके बताता हूँ। देखो जब लाइट रे यहाँ से ऐसे आएगी, इस इस रास्ते से आएगी, उस वक्त आई जो है वो मिनिमम होगा, और जब लाइट रे ऐसे जाएगी उस वक्त आई जो है वो मैक्सिमम होगा, ठीक है। और यहाँ पे आई मिनिमम होगा और ये आई की रेंज है, this is the angle, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ से देख देखता हूँ तो बेसिकली यहाँ से जो क्वेश्चन है वो है क्या चीज़। अब तो मुझे यहाँ से म्यू निकालने के लिए आई और ए के बीच रिलेशन निकालना पड़ेगा, ठीक ना। और जो हम लोग निकाल लिए आई ए के बराबर है, तो जब आई की वैल्यू यहाँ से थोड़ा सा और मैं डीप ले लेता हूँ यार, हम्म जब आई की वैल्यू मिनिमम होगी और मिनिमम कितनी होगी, ज़ीरो होगी, उस वक्त ए भी मिनिमम होगा जिसकी वैल्यू ज़ीरो होगी। तो जब ए मिनिमम होगा तो जो म्यू की वैल्यू है वो मैक्सिमम होगी और ये आ जाएगी two cos A minimum zero divided by two equal to two, मतलब जो म्यू है वो मैक्सिमम वैल्यू टू आ गया। जब आई की वैल्यू मैक्सिमम होगी that is equal to ninety, उस वक्त ए भी मैक्सिमम होगा जिसकी वैल्यू होगी नाइन्टी, उस वक्त जो म्यू है वो मिनिमम होगा, ठीक है ना, क्योंकि जैसे जैसे एंगल बढ़ेगा कॉस की वैल्यू घटेगी। तो यहाँ से two A cos ninety divided by two, ninety divided by two cos forty five, two cos forty five, two by root two, two by root two को मैं रूट टू लिख सकता हूँ। तो म्यू की value less than at is equal to two must be equal to root two, तो इनके बीच जो है वो म्यू लाई करेगा। तो अगर तुम यहाँ से देखोगे म्यू की वैल्यू एग्जैक्ट टू होगी जब आई आ, मतलब बी ऑप्शन अपना यहाँ से सही हो जाता है। Thank you.